लोग चलिए आगे बढ़ जाते हैं। 10January 2021 बी बाईस वाला में तहलका मचा दें। सिक्स टू एट सी डी पी। अरे देखिए Paper -II है, हाँ दो चार गो वीडियो में हम Paper -I बोल दिए थे, बताइए गलती से। ये बढ़ जाइए, प्रश्न है, कहते हैं विकास का कौन सा सिद्धांत बताता है कि शरीर के विभिन्न तंत्र अलग-अलग दरों पर, यानी कि विकास का जो रेट है, दर है, अलग-अलग होता है। बिल्कुल सही बात है। तो विकास की विभिन्न प्रणालियों का सिद्धांत, विकास की विभिन्न प्रणाली अर्थात बौद्धिक वि-, विकास के लिए अधिक, अ, अ, अलग प्रणाली, जैसे किडनी का सिस्टम जो है ना तो उसके लिए अलग सिस्टम, तो बोले तो independence of system, the principle of independence of system, अर्थात प्रणाली की स्वतंत्रता का सिद्धांत। बोले तो शरीर का विभिन्न भाग है, अलग-अलग पार्ट, तो अलग-अलग प्रणाली अलग-अलग सिस्टम करता है काम। जैसे डायलिसिस खून के लिए, जैसे किडनी, वृक्क, हृदय, अलग-अलग गतिविधि। सीरस्थ दूरगामी, सिफिलोकॉडल वाली तो बात है नहीं कि मस्तिष्काधोमुखी कहेंगे। अच्छा, समीपस्थ दूराभिमुख, प्रॉक्सिमोडिस्टल, ऐसा भी नहीं है कि केंद्र से बाह्य दिशा में, केंद्र से विभिन्न, विभिन्न दिशा में, पदों से पदानुक्रमित एकीकरण वाली बातें तो होंगी नहीं। माने सिस्टम अलग-अलग होता है, किसके लिए? विकास की अलग-अलग दरों के लिए। डी नंबर उत्तर। ये देखें बच्चों का शारीरिक विकास, शारीरिक विकास क्या मात्रात्मक गुणात्मक केवल कह रहा है, गलत है ना। आ, परिवर्तन होता है, मतलब दोनों का मिला जुला होगा ना। विकास जो होता है क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव दोनों होगा, दोनों का गुणात्मक संबंध। अ, अच्छा जी, अ, आप जानते हैं कि वृद्धि जो होती है ग्रोथ, तो ग्रोथ ना रैखिक होती है और जिसे संख्यात्मक यानी मात्रात्मक मापा जा सकता है। और जो विकास है वो चक्राकार, वर्तुलाकार, वृत्ताकार अर्थात सर्कुलर स्पाइरल होती है। साथ ही साथ क्वांटिटेटिव क्वालिटी के साथ साथ क्वालिटेटिव के साथ साथ क्वांटिटेटिव भी होती है। तो केवल केवल गलत सटीकता से कहता है कि तुलना भविष्यवाणी की जा सकती है। कितने ही वीडियो में बताया है भविष्यवादी का सिद्धांत होता है, लेकिन स्पष्ट रूप में आप भविष्यवादी कर सकते हैं सटीक रूप में कि 3 साल में यह बच्चा जो है ना बुतरवा एकदम बोले लगेगा घपाक घपाक, ये कहना गलत होगा। <coughs> एक व्यवस्थित यानी एक सिस्टम, एक ऑर्डर में चलता है विकास, बिल्कुल सही है। अनुक्रम माने एक सीरीज में होता है, अलग-अलग बच्चों का विकास का दर भी अलग-अलग होता है, है ना दमदार, रेट अलग-अलग।
विकासात्मक परिवर्तन। अब देखिए, कहता है विकासात्मक परिवर्तन जो होता है अत्यधिक अप्रत्याधिक, अप्रत्याशित, अनप्रेडिक्टेबल, प्रत्याशित माने जिसकी अपेक्षा नहीं की जा सके, क्या जिसकी, जिसका उम्मीद नहीं लगाया जा सके, भविष्यवादी नहीं किया जा सके, अप्रत्याशित, अप्रत्याशित ये सो होगा, अनप्रेडिक्टेबल। देखिए ना, कहता है प्रेडिक्टेबल, प्रेडिक्शन नहीं किया जाए जिसका, ऐसी बातें तो गलत होंगी। मध्य बाल्यावस्था तक बहुत तेजी से होते हैं, फिर एक पठार पर पहुंचकर रुक जाते हैं। मुझे बताएं, विकास आत्म विकास जो होता है, क्या मध्य बाल्यावस्था 6 से 9 वर्ष तक ही होता है, फिर उसके बाद रुक जाता है क्या? गलत ना। विकास तो मृत्यु पर्यंत तक चलता रहता है। Womb to tomb, womb to tomb, गर्भावस्था से कब्र तक। व्यक्तियों में अलग-अलग दरों पर होता है। बेस्ट उत्तर होगा अलग-अलग physical, mental, emotional, social, linguistic, अलग-अलग दर। कोई 24 महीना में, कोई 4 साल में, कोई 5 साल में, कोई 6 साल में बौद्धिकता आती है या भाषा का विकास, माने अलग-अलग आप कोई भी चीज देखिए ना, उनका रेट अलग-अलग होता है। ये बात अलग है कि क्रम ऑर्डर समान होगा, लेकिन दर अलग-अलग होता है दोस्त, और ये सही बातें हैं। स्वतंत्र क्यों समाज संस्कृति से नहीं सीखता है बच्चा, स्वतंत्र कैसे अंतर संबंधित होगा। सी नंबर उत्तर। स्टेटमेंट दिया गया है दोस्त, एसर्शन, अभिकथन। बच्चे स्कूलों में अकादमिक संप्रत्यय, कैसा अकादमिक, एकेडमिक कंसेप्चुअल के अलावा, उसके अलावा भी मूल्य व धारणाएं भी सीखते हैं। मुझे बताइए कि पढ़ाई लिखाई के अलावा बच्चे जो है ना राष्ट्रीय मूल्य, देश प्रेम, सौहार्दता, राष्ट्रीयता, एकता, अखंडता जैसे मूल्य सीखते हैं ना? सही होगा ना दोस्त? कारण स्कूल समाजीकरण का एक द्वितीयक परंतु महत्वपूर्ण संस्थान है। बच्चे स्कूल में देखिएगा कैसे एकदम जो है ना ये सही टैली कर रहा है। यहाँ स्कूल की बात बोला और ये भी जो है ना बोल रहा है स्कूल समाजीकरण का द्वितीयक संस्थान है, तो इसने इसकी व्याख्या की है और एक नंबर सही होगा, स्पष्ट व्याख्या करता है, एकदम बेहतरीन ढंग से समझाएंगे दोस्त, आप केवल साथ बने रहें बस।
जब कोई छोटी बच्ची ऊंट को पहली बार देखती है, क्या पहली बार, तो वह उसे ऊंची पीठ वाला घोड़ा कहता है, कहती है ऊंची पीठ वाला घोड़ा। क्योंकि बच्चे ना ऊंची पीठ वाला ऊंट या देखा है, क्या ऊंट वगैरह देखा है, तो बच्चे का पूर्व का नॉलेज है, प्री नॉलेज है ना, तो प्री नॉलेज को नवीन नॉलेज। दो बातें हमने बताई हुई थी, एजिमिलेशन, समावेशन में क्या बताया था? एजिमिलेशन का मतलब बताया था आत्मसातीकरण, साथ ही साथ समावेशन। यदि इनकल्सन न मिले तो समावेशन ही समझना है। अब देखें एजिमिलेशन में प्री नॉलेज और न्यू नॉलेज मिक्स कर देते थे, यानी पूर्व ज्ञान और नवीन ज्ञान को मिला लेना। अच्छा, और दूसरा चीज समझें एजिमिलेशन समावेशन में कि प्री नॉलेज जैसा का तैसा बने रहना, न्यू नॉलेज नहीं लिया, pre knowledge as it is प्रस्तुत करना। जैसे बच्चे का प्री नॉलेज क्या है, ऊंची पीठ वाला घोड़ा, और उसने वही बोला ऊंट को देखने पर, मतलब घोड़ा है बच्चे का पूर्व अनुभव, घोड़ा, और उसको दिखाई दिया अभी वर्तमान में ऊंट, तो उसने कह दिया यह तो घोड़ा है, कैसा ऊंची पीठ वाला। तो पूर्व नॉलेज जस का तस बना रहे। वैसे भी वैसे लोग कितने जलवे फजाओं में बिखरे, मगर मैंने अब तक किसी को पुकारा नहीं। मैंने एक गो पे लगले रह जाता है जिंदगी भर, वो खुदरा पाप न लियन नहीं होता है कि दस गो पंद्रह गो एकदम जन्ने मिले आंख मारी आ उन्ने बंद तोड़ दिए अपन बाल ब्रह्मचारी, हाउ वाला धंधा नहीं। एक गो पे पूर्व ज्ञान जस का तस प्रकट कर दिए तो भी एजिमिलेशन, और मिक्स कर दिए तो भी एजिमिलेशन, और नवीन ज्ञान ले लिया है तो एकोमोडेशन समायोजन। जय जय श्री सीताराम। समझे बात को? अब उत्तर हो जाएगा डी।
कहता है प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा पियाजे द्वारा दिया गया चरण और विशेषता का सही युग्म है? कहता है सही युग्म। चरण अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, कैसा अवस्था? वही 11 से 15 वर्ष चौथी अवस्था। इसमें कहता है परिकल्पित निगमनात्मक तर्कणा कर पाता है बच्चा, बिल्कुल सही है। चरण संवेदी, कैसा? सेंसरी मोटर स्टेज, तो प्रतीकात्मक सोच, संवेदी प्रेरक अवस्था में कैसा विशेषता? प्रतीकात्मक सोच, तो ये तो गलत हो गया और ये तो सही है। कैसा? हाइपोथेटिकल डिडक्टिव रीजनिंग, हमने कई बार बताया, निगमनात्मक परिकल्पना पाई जाती है। एक नंबर। संक्रियात्मक तो विशेष संरक्षण, संरक्षणवाद पूर्व संक्रियात्मक में थोड़े पाया जाता है, ये तो मूर्त संक्रियात्मक में पाया जाता है। अमूर्त तर्क वितर्क, ये तो अमूर्त संक्रियात्मक औपचारिक संक्रियात्मक में पाया जाता है, मूर्त में थोड़े ही ना। तो एक नंबर सही है, यही उत्तर होगा। कहता है वाइगोत्स्की के सिद्धांत में भौतिक वस्तु जैसे कैलकुलेटर, ये सब क्या है? सांस्कृतिक उपकरण, सामाजिक संस्कृति से जोड़ते हैं, और हमारा उत्तर हो जाएगा ना। पियाजे व वाइगोत्स्की, हाँ, सिद्धांत पर आधारित कक्षा, एक शिक्षिका की क्या विशेषता होगी? पियाजे और वाइगोत्स्की दोनों के अनुसार तो गतिशील रहना चाहिए, बच्चों को मोबिलाइज, सक्रिय रहना चाहिए। अच्छा, शिक्षिका को क्या लचीलापन, बच्चे को निम्न स्तर का प्रश्न, निम्न स्तर की शिक्षण विधि और उच्च स्तर की विधि, यानी कि हर चीज का गतिविधि का पालन करवाना, किताबी जीवन से जोड़ना, बाहरी जीवन से जोड़ना, सरल के साथ, यानी एवरीथिंग को लेना, लचीलापन। एक दो बिल्कुल सही है। उपदेश देकर पढ़ाना गलत होगा। ज्ञान का संवाहक यानी ट्रांसमीटर ऑफ नॉलेज, ज्ञान का संवाहक, किताब में जैसे ज्ञान लिखा है वैसा ही एकदम रट्टू तोता की तरह रट लिया, संवाहक यानी ट्रांसमिट कर दिया, माने एक जगह से ज्ञान को दूसरे जगह जैसा का तैसा पहुंचा देना, यह भी गलत। एक और दो हमारा एक नंबर उत्तर। प्रगतिशील कक्षा की विशेषता आपसे पूछ रहा है तो कहाँ दिक्कत है? सामग्री केवल प्रदर्शन के लिए है। अब बताइए, मूर्त वस्तु क्या प्रदर्शन के लिए केवल होती है? ऐसी बातें नहीं होंगी। <coughs> बोले तो सामग्री, मूर्त वस्तुएं, टीएलएम बच्चों का समझ विकसित करने वाला, अर्थपूर्ण अधिगम वाला होना चाहिए, न कि प्रदर्शित करने वाला, डिस्प्ले करने वाला। बैठने की तय व्यवस्था, आसन व्यवस्था तय, तो ये तो हिटलरवादी कक्षा हो गई, बाल केंद्रित थोड़े। निम्न बुद्धि का बच्चा आगे बैठना चाहेगा, कोई विकलांग बच्चा, दिव्यांग बच्चा आगे बैठना चाहेगा तो बच्चे उसे भगा देंगे, हो सकता है शिक्षक भी भगा दे।
ऐसी गतिविधि नहीं करनी है दोस्त, इससे प्रगतिशील कक्षा का चहुमुखी विकास का हनन होगा। औपचारिक परीक्षा के माध्यम से वर्ष के अंत में बच्चों का मूल्यांकन किया जाता है। औपचारिक परीक्षा, अनौपचारिक भी तो होना चाहिए, बाहरी दुनिया से जुड़ा हुआ, भला क्यों होगा सही। <clears throat> शिक्षिका बच्चों को अवधारणात्मक समझ, यस, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग को सक्षम करने के लिए सीखने के अवसर प्रदान करते हैं और बेहतरीन उत्तर होगा हमारा फोर नंबर। आइए, कहता है कि नैतिक तर्क आदर्श पारस्परिकता, क्या आदर्श पारस्परिकता? और जैसे आपने देख लिया आदर्श पारस्परिकता तो मार दीजिए अच्छा लड़का अच्छी लड़की, चूंकि यहां पर दूसरों को आइडियल बना करके प्रस्तुत किया जाता है बच्चे या बच्ची के सामने। देख ललटुसवा के बेटा देखता डॉक्टर बन गया, तुम रे अकड़ मलो निखतरा रे चट्टा आवारा, दस साल हो गया पढ़ा रहे हैं तुमको भागलपुर में रख के, अभी तक तुम जो है ना नीट क्वालिफाई नहीं कर पाया है। दूसरा उदाहरण सुनिएगा, शर्मा जी का बेटा ना देख पांचे बजे जग जाता है, और तुम रे अनहरवा वर्मा जी का बेटा नौ में डुबा देगा। हम दूसरों का उदाहरण दे दे करके दूसरों को स्वीकृति या अनुमोदन के आधार पर, और जिनका उदाहरण देते हैं, चाहे महात्मा गांधी, चाहे भगत सिंह का उदाहरण देते हैं, बच्चों को वैसा करने के लिए प्रेरित करते हैं, तो वो आदर्श ही तो हैं। और स्पष्ट समझिए हमारा पासवर्ड, जहां मिले आदर्श पारस्परिकता, कैसा पारस्परिकता? आदर्श वाला, <clears throat> आइडियल रेसिप्रोसिटी, आइडियल वाला, तुरंत कहिए good boy good girl orientation है ये, अर्थात परंपरागत रूढ़िवादी अवस्था का पहला बेटा। हम्म। हावर्ड गार्डनर ने आइए बुद्धिमत्ता की इकाई को गुण के रूप में प्रस्तुत, बहुबुद्धि की तरह बुद्धि को दो कारकों में, नहीं दुई कारक तो आपके स्पीयरमैन महोदय है ना, दुई कारक त्रिकारक। बुद्धि गुणों को तीन आयाम, तीन गो कर रहा है, तर्क दिया कि बुद्धि कई अलग तरह अलग तरह की, बहुबुद्धि सिद्धांत ग्यारह नंबर। अब इसमें क्या क्या समझाना, तो एकदम छक्का मार दिए हैं एकदम तो हल्का मचा के बहुबुद्धि को। चलिए, लड़कियां भाषा में अच्छा प्रदर्शन करेंगी परंतु गणित व विज्ञान में खराब होंगी, तो यह अवधारणा क्या है? यह अवधारणा स्टीरियोटाइप या इक्वालिटी। यहाँ देख रहे हैं आप, इक्वालिटी को समानता ना होता है, यहाँ असमानता दे रहा है, ये गलत ले लिया हिंदी में।
आप गौर फरमाइए अंग्रेजी पर, अंग्रेजी में क्या है? इक्वलिटी, तो ये तो भेदभाव हो रही है, रूढ़िवादिता, स्टीरियोटाइप, और डी नंबर उत्तर। मैंने बहुत सारी गलतियां थी ना, बहुत सारी गलतियां थी, आपने देखा होगा, है ना। कहता है थर्टीन नंबर प्रश्न, विविध भाषा व जाति से आने वाले विद्यार्थी की कक्षा में क्या महत्वपूर्ण है? तो क्या महत्वपूर्ण है? वाई? तो कहता है विविध भाषा व जाति यानी कि व्यक्तिगत विभिन्नता, और व्यक्तिगत विभिन्नता का ख्याल रखना एक शिक्षक का परम लक्ष्य होना चाहिए, है ना। तो जो कि फ्रांसिस गाल्टन ने दिया हुआ था। तो विविध भाषा व जाति अर्थात डाइवर्स क्लासरूम है, अलग-अलग समाज, संस्कृति, वेशभूषा, बैकग्राउंड, बुद्धि अलग-अलग एक समावेशी कक्षा में पाई जाएगी ना। तो एक कक्षा को सबको, एक शिक्षक को करना चाहिए क्या? सम्मान। तभी तो कहेंगे प्रगतिशील कक्षा, समावेशी कक्षा है, तो सबको सुसाधित करना चाहिए। आइए विकल्प पढ़ते हैं। यह समझना कि भिन्नताएं बच्चों की कमियां हैं। मुझे बताइए, जो बच्चे की अलग-अलग विविधताएं हैं वो कमी होती है? मारिए ऐसा मास्टर वो को गिरा पड़ा के जो ऐसा विचारधारा रखता है। कपड़े में भी तो विविधता रखते हैं, केकरो कटल का अंगा नुंगा पसंद आता है, केकरो लुंगी, केकर धोती और केकर पूरा पैसा जींस अद्धा। तो कपड़ा विभिन्नता। आइए भोजन विभिन्नता देखते हैं। भोजन विभिन्नता में जैसे कभी रोटी बना लिए, जैसे रोज भात खा रहे हैं, रोटी खा लिए, पूड़ी खाए, सब्जी वगैरह, अ, कभी जो है ना एकदम गुड़झिलिया छान लिए, तो भोजन में भी विभिन्नता होती है। भारत में भी तो विभिन्न भाषा, राष्ट्र, धर्म यानी कि बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है। तो दोस्त, कक्षा में भी तो वन टू फाइव के लिए तीस बच्चे सामने होंगे एक शिक्षक के। तो मुझे बताएं, भिन्नता को संसाधन के रूप में देखना चाहिए ना, या कमी के रूप में देखिएगा? गलत हुआ ना पहला विकल्प। उन्हें तुरंत संशोधित करना चाहिए। बच्चे की कमियां हैं, तुरंत संशोधित। यह समझना कि सभी बच्चों में सीखने की क्षमता है, बिल्कुल सही। सभी बच्चे अपने आप में क्या हैं? विशिष्ट होते हैं। प्रत्येक बच्चा सीखने के काबिल है, लायक है। तभी तो बाल केंद्रित शिक्षण प्रणाली चिरंतनीय सत्य साबित होगी। ऐसी गतिविधि की योजना बनाना जो उन्हें अपनी गति से प्रगति करने में मदद कर सके। अर्थात कोई बच्चे में डिप्रेशन नहीं, कोई तनावपूर्ण नहीं कि नहीं इस साल तुमको करना है तो करना है, अपनी गति से बेटा सीखो, तुम आजाद हो, वाह वाह बहुत अच्छा, तुम्हें जैसे सीखना है सीखो, तभी तो स्वतंत्र वातावरण का निर्माण होगा और भय मुक्त वातावरण का निर्माण होगा। मुझे बताएं बी नंबर से दमदार आपको विकल्प मिलने जा रहा है। सी नंबर में देखिए समान सीखने की शैली, क्या सभी बच्चे समान रूप में सीखेंगे? गलत हुआ। फिर देखिएगा अर्थपूर्ण सीखने की अधिगम प्रतिस्पर्धा, यारा प्रतिस्पर्धा आपने जीनियस फिल्म देखा होगा, वो हीरो जो था एकदम से वो लड़कियां बार बार जलने लगती थी, वो खचड़िया माने हीरोइन, तो हम हीरो और हीरोइन को जो है ना तनी मनी निगेटिव बोलता हूँ, मैंने पैसे के लिए जो कर, गलत धंधा तो गलतो धंधा कर। हे हीरो हीरोइन हमारे वीडियो सुनिएगा तो हमरा मारिएगा नहीं, गोरा लगते हैं यहीं से क्षमा कर दीजिएगा, थोड़ा हमारे मित्र लोग को समझाने के लिए कॉन्सेप्ट दे रहा हूँ, और कोई बात नहीं है। आप लोग को तो हम दूरे से प्रणाम करता हूँ और हम भी देखता हूँ आपका मूवी, जय गोसाइएगा आपका बहुत बड़ा हम फैन हूँ। तो दोस्त प्रतिस्पर्धा ना गलत होगा, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा होनी चाहिए। आपने देखा होगा भीम दुर्योधन जब गदा युद्ध में नहीं जीत सका ना प्रतिस्पर्धा में, तो यमुना नदी में डाल दिया जहर डाल करके, खिला पिला करके, नहीं जी वैसे मंतरिया के पास ले जाएगा, देखिए ये क्लास में टॉपर आ रही है, अच्छा सुपारियो दे देगा। जब तीन साल से एक लड़की एक लड़के से पिछड़ रही है एक नंबर से मात्र, देखिए कैसा। अच्छा जी फिर एक उदाहरण समझिए, प्रतिस्पर्धा क्यों नहीं लेंगे, प्रतिद्वंद भावना क्यों नहीं लेंगे। जैसे थ्री क्लास और फोर क्लास में क्रिकेट का मैच हो गया, एक नंबर से फेल हो गया, देखिए क्लास टीचर बेचारा जो है ना अपने बच्चों को खचड़ा कहीं का गेंद ने पास कर सका फटाक से, ऐसे रन आउट कर देता उसको। मैंने इतनी अपेक्षाएं यार। तो स्वस्थ मानसिकता बनानी चाहिए, हेल्दी कंपटीशन जिस विकल्प में रहेगा, स्वस्थ प्रतिस्पर्धा ले लीजिएगा उत्तर। और कह भी तो रहा है अर्थपूर्ण सीखने के लिए, लेकिन प्रतिस्पर्धा के कारण गलत होगा। आइए दोस्त बी नंबर उत्तर हो गया, बहुत समझ लिए। बच्चों का मूल्यांकन, अच्छा जी मूल्यांकन मतलब जांचना परखना होता है, जांच पड़ताल करना होता है, परीक्षण करना होता है कि बच्चे का चहुमुखी विकास हो रहा है कि नहीं, होलिस्टिक डेवलपमेंट, ओवरऑल डेवलपमेंट। तो देखें कौन सा विकल्प है जो कि सर्वांगीण विकास, स्कॉलास्टिक बोले तो करिकुलर के साथ साथ को करिकुलर, शैक्षिक गतिविधि के साथ खेल कूद, नुक्कड़ नाटक, ललित कला, निबंध, सारी गतिविधि को बढ़ावा देता है। तो इसी को तो व्यापक भी कहते हैं मूल्यांकन, जो कि होना चाहिए एफ ए फॉर्मेटिव, न कि एस ए।
आइए, केवल व्यक्तिगत विद्यार्थी सबूत प्रदान करना, कैसा? व्यक्तिगत विद्यार्थी के मूल्यांकन के सबूत प्रदान करने के लिए किया जाना चाहिए, गलत हुआ। एविडेंस फॉर इवैल्यूएटिंग इंडिविजुअल, क्या एक बच्चे की ही व्यक्तिगतता को ध्यान में रखा जाएगा समावेशी कक्षा में? केवल व्यक्तिगत उद्देश्य बच्चों की तुलना, यारा तुलना तो कभी करना ही नहीं है, और तुलना के आधार पर नामांकित, रे गधा आजा रे एकदम बैलवा कहीं का मूर्ख बच्चा, आजा मोर करे जाकर टुकड़ा, प्रतिभाशाली बच्चा। कहने का मतलब है प्रतिभाशाली बच्चा का लेवल लगा देना, मूढ़ बच्चा का निम्न स्तर बच्चे का लेवल लगा देना, जो आमतौर पे शिक्षक करते हैं। गधा कहीं का इतना पढ़ाए तुमको, तुमको माथे में नहीं अटता है, घचकनेले है तुम एक नंबर। तो ऐसा नामांकित लेवलिंग, इंग्लिश देखिए ना, लेवलिंग करना होगा गलत, और इस आधार पर तुलना करेंगे भेदभाव। यार एक तरफ आप कह रहे हो भेदभाव रहित शिक्षण प्रणाली, और दूसरा तुलना कर रहे हो, नहीं करना है, नंबरों के आधार को बढ़ावा देती है। निष्पक्ष पेपर पेंसिल टेस्ट द्वारा केवल साल के अंत में किया जाना चाहिए। क्या साल के अंत में, मुझे बताइए, एक चैप्टर पढ़ाया तो शिक्षक को जरूरत है यदि मैं टेस्ट लूं तो साल के अंत में ही केवल करवाया जाएगा, गलत ना। क्या कहती है CCE, continuous and comprehensive evaluation, अर्थात कंटिन्यूअस रूप में होती रहनी चाहिए बच्चे की आकलन, कंटिन्यूअस रूप में है ना, लगातार रूप में। तो ऐसा कहना गलत होगा कि केवल रिपोर्ट कार्ड के आधार पर, छमाही परीक्षा भी तो होती है, तिमाही भी तो होती है, हाँ, केवल वार्षिक परीक्षाएँ, गलत होगा। तीसरा नंबर ना। चौथा देखिए, बहुत बेहतरीन है, दमदार है, और यही हमारा उत्तर होगा। क्यों, क्या देख के देवराम मास्टर बौड़ा गया है? देखिए, गतिक होना चाहिए, कैसा? गतिशील, पोटेंशियल, डायनामिक होना चाहिए। बताएँ, शिक्षक और विद्यार्थी दोनों गतिशील सक्रिय हो गए तभी तो सीखेंगे कुछ, तो है ना सही। उन्हें कौशलों की पहचान करने के लिए बच्चों में मौजूद हैं सीखने के कौशल जिनकी उनमें क्षमता है। तो कौशल वगैरह सीखने को प्रोत्साहन देना, बढ़ावा देना। इंग्लिश देखिए, skill that the child possesses, ऐसी क्षमताएँ जो कि चाइल्ड में अभी योग्यता को बढ़ाएगा, योग्यता को बढ़ाएगा। As well as here learning potential, As well as here learning बोले तो अधिगम कैसा होगा? गतिशील, जिसमें शिक्षक और शिक्षार्थी मतलब विद्यार्थी दोनों होंगे गतिशील अर्थात सक्रिय। और फोर नंबर हमारा उत्तर, मूल्यांकन का मुख्य लक्ष्य। कहता है प्रश्न, सवाल पूछने के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? Which of the following statement about questioning. Question पूछने से क्या होता है दोस्त? बच्चे में सृजनात्मकता आती है, कल्पना परक चिंतन, बच्चे में तार्किकता, जिज्ञासा, क्यूरियोसिटी, मौलिक चिंतन अर्थात free minded imagination power. Fundamental rights जैसे होता है ना, स्वतंत्र विचार, स्वतंत्र अधिकार, 12 से 35 तक है ना संविधान में, तो उसी प्रकार से मौलिकता आती है प्रश्न पूछने से और एक दूसरे से सहयोगात्मक गतिविधि करके बच्चे अपनी अंतःक्रिया को प्रोत्साहित करते हैं, सृजन करते हैं, वार्तालाप चर्चा में भाग लेते हैं। और देखें अब विकल्प कौन सा दमदार है। कक्षा में प्रश्न पूछने का प्रमुख उद्देश्य बच्चों को जांचना है। मारिए कपार भोंक करके बच्चा का टेस्ट लीजिएगा जी। जब कह दिया है बाल केंद्रित शिक्षण प्रणाली, तो क्या होता है बाल केंद्रित का मतलब? बच्चे हैं भगवान, बच्चों के रूप, रंग, व्यवहार, क्षमता, सबको सम्मान दीजिए। जिस प्रकार कहा जाए मंदिर में भगवान नहीं तो पुजारी क्या करेगा, तो उसी प्रकार शिक्षक क्या करेगा यदि भगवान बच्चे यानी शिक्षार्थी न हो तो उनको जांच पड़ताल करना लक्ष्य है क्या? समझ विकसित करना, अर्थपूर्ण अर्थपूर्ण अधिगम विकसित करना, यह होता है मुख्य लक्ष्य। यस, तो गलत हुआ एक नंबर। कहता है केवल शिक्षक ही प्रश्न पूछ सकते हैं, क्यों भगवान है क्या? मम्मी पापा के गर्भ से एकदम आया था तो कलम पेंसिल बोर्ड लेकर के शिक्षक केंद्रित शिक्षण प्रणाली है, गलत कीजिए। जानकारी व समझ पर आधारित प्रश्नों को प्रोत्साहित करने की बजाय अनुप्रयोग विश्लेषण। क्या कहता है? अनुप्रयोग करके सीखना, एनालिसिस पर समझ विकसित करने वाला, तो बिल्कुल सही है ना। शिक्षकों को कक्षा में प्रश्न पूछकर संज्ञानात्मक द्वंद्व पैदा करना चाहिए, जिससे सीखने को सुसाधित किया जाए। क्या किया जाए? संज्ञानात्मक द्वंद्व, यानी बच्चे चिंतन करें, चिंतन करने के लिए मजबूर हों, कल्पना परकता, रचनात्मकता, क्रिएटिविटी आए बच्चे में। तो बच्चों को प्रश्न पूछने से क्या होता है? संज्ञानात्मक अर्थात कॉग्निटिव वाला द्वंद्व।
पैदा करना चाहिए, मतलब चिंतन मनन के लिए अवसर प्रदान करना चाहिए। और डी नंबर होगा उत्तर। आइए तीसरा तो देख लीजिए, जानकारी व समझ पर आधारित प्रश्नों को प्रोत्साहित करना चाहिए, इस बजाय अनुप्रयोग और विश्लेषण पर। क्या कि अनुप्रयोग और विश्लेषण नहीं करवाना चाहिए, माने लर्निंग बाय डूइंग नहीं करवाइए, जानकारी व समझ पर आधारित प्रश्नों को प्रोत्साहित करना चाहिए बजाय अनुप्रयोग। अरे दोस्त ये अंग्रेजी में भी देखिए ना, बात को समझिए ना, बजाय, के अतिरिक्त, के बावजूद, के अलावा, ये निगेटिव वर्ड होते हैं दोस्त। आप नहीं समझ रहे अंग्रेजी में देखो ना आप, question based on knowledge and comprehension, मतलब समझ और comprehension should be encouraged rather than, यानी के बावजूद, के बिना, एनालिसिस एंड एप्लीकेशन। बोल रहे हैं एनालिसिस मत करवाइए, एप्लीकेशन यानी कि जीवन में प्रयोग मत करवाइए, रादर देन नहीं करवाना के संदर्भ में प्रयोग होता है। और यह निगेटिव हो गया, सी नंबर, पॉजिटिव कौन है, फोर नंबर, और यही हमारा उत्तर होगा। नेक्स्ट बढ़े आगे। समावेशी कक्षा कह रहा है, समावेशी कक्षा, और समावेशी कक्षा में क्या करते हैं हम, भेदभाव करेंगे क्या? नहीं। समता यानी इक्विटी बोले तो साम्यता, समावेशी कक्षा में सबके रूप रंग व्यवहार, सामाजिक सांस्कृतिक बैकग्राउंड, सबको सम्मान देना और इक्विटी। बाकी देखें भेदभाव निगेटिव वर्ड, नामीकरण लेबलिंग निगेटिव, रूढ़िवादी पक्षपात करना स्टीरियोटाइप निगेटिव, और पॉजिटिव के रूप में एकमात्र बी नंबर इक्विटी, इक्वलिटी लाइए। जो विशेष जरूरतों वाले संसाधन हैं, साम्यता, जैसे टीएलएम मटेरियल्स, ब्रेल लिपि, यदि कोई बच्चा दृष्टिबाधित है, सीडी प्लेयर का प्रयोग करवाइए, तो हो गई ना समावेशी कक्षा, इंक्लूसिव क्लासरूम। किसने दिया? जॉन डीवी ने। पुस्तक लिखी समाज एवं संस्कृत विद्यालय एवं समाज, स्कूल एंड सोसाइटी। यह पुस्तक किसने लिखी? जॉन डीवी महोदय ने। चलिए दोस्त, हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? बी नंबर। आइए प्रश्न निम्न में कौन सा व्यक्ति के चलने फिरने और संतुलन और मुद्रा बनाए रखने में, देखिए मस्तिष्क से वो है ना एकदम जो है ना पामसी, सेरेब्रल पाल्सी यानी प्रमस्तिष्कीय घात, मस्तिष्क पर कंट्रोल नहीं रहता है, तो शरीर का संतुलन भी बनाने में दिक्कत होती है, चलने फिरने आदि में भी दिक्कत होगी।
अच्छा, ऑटिज्म आप कहिएगा, ऑटिज्म वगैरह, ऑटिज्म मुख्यतः ना सामाजिक संचरण करने में, भाषा वगैरह बोलने में और उसकी बातों को अपने में धारण करने में दिक्कत होती है, मुख्य रूप से ये समझें। अच्छा, स्पीच बोलने में एकदम वाक बाधिता नहीं, ये तो पढ़ने लिखने वाली बातें हैं, पठन संबंधी, डिसलेक्सिया, डिसलेक्सिया अर्थात पढ़ने संबंधी विकार है। तो दोस्त हमारा बी नंबर हो जाएगा, प्रमस्तिष्कीय, यानी कि मस्तिष्क के हिस्से का कोई नस वगैरह दब जाता है और बच्चा जो है ना चलना फिरना, हाव भाव, अपने विचार विनिमय को नियंत्रित नहीं कर पाता है, मांसपेशी वगैरह सामान्य रूप से हिला डुला नहीं पाता है। अपने समाज में कुछ बच्चों को देखा होगा। चलिए बी नंबर, माने ऑटिज्म नहीं होगा, स्वलीनता, सामाजिक संचरण, सामाजिक व्यवहार, बोलचाल करना मुख्यतः। यहाँ क्वेश्चन देखिए ना, संतुलन, चलना फिरना भी दिया गया है और ये सब चीजें आप मस्तिष्क से नियंत्रित करते हैं, प्रमस्तिष्क। विशिष्ट अक्षमता वाले विद्यार्थी को शामिल करने में एक शिक्षक को निम्न में किससे बचना चाहिए? कहता है किससे बचिए, तो लंबे लंबे कार्य को यथोचित छोटे खंडों में बांटना, इससे बचिएगा थोड़े, ये तो करना है छोटे छोटे खंड में। रणनीति को संकेत प्रदान, रणनीति स्ट्रेटजी बनाइए, गुणवत्तापूर्ण प्रतिपुष्टि एकदम देना चाहिए, कार्य पूरा करने के लिए कठोर समय सीमा, यही तो गलत है और यही उत्तर हो जाएगा। कठोर समय सीमा वगैरह देना गलत बात होंगी और कठोरता नहीं लागू करना है, क्योंकि बाल केंद्रित शिक्षण प्रणाली है ना दोस्त। उन्नीस कहता है कि आरटी दो हजार नौ वही छह से चौदह बच्चों को, चौदह वर्ष के बच्चों का जो है ना स्वतंत्रता अधिनियम अंतर्गत निजी स्कूलों में आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थी को मुख्य रूप से उद्देश्य पच्चीस प्रतिशत का कोटा है ना, पच्चीस प्रतिशत का कोटा कि निजी स्कूल में आ, वैसे बच्चे जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं उनको भी शामिल कीजिए। तो क्यों शामिल करने के लिए जोड़ दिया जाता है? ताकि जो है ना समाज की बेड़ियों को उखाड़ के फेंक दिया जाए, सामाजिक स्तरीकरण को कम किया जाए। ऊंच नीच रईस का परिवार का बच्चा ही जो है ना माउंट असीसी में पढ़ता है, गरीबों का बच्चा नहीं पढ़ सकता है, तो ये कहना गलत होगा, क्योंकि 25% कोटा दिया जा रहा है आरक्षण है ना, निजी स्कूल में आरक, आर्थिक रूप से जो कमजोर है, तो सामाजिक रूप से जो स्ट्रेटिफिकेशन है, स्तरीकरण है, भेदभाव है, उसको कम करने के लिए यही उत्तर होगा, बाकी नहीं। ये देखिए ना, शिक्षकों पर अतिरिक्त बोझ कम करना गलत, शिक्षा में असमानता असमानता को कायम करना, असमानता भेदभाव, ये तो निगेटिव बातें होंगी ना।
इनइक्वालिटी यार समानता होनी चाहिए। सामाजिक आर्थिक वर्गों से संबंधित रूढ़ियों को मजबूत करना, यानी सामाजिक आर्थिक रूढ़िवादिता को और बढ़ा देना, मजबूत करना यानी और बढ़ा देना। तो आप बढ़ाइएगा सामाजिक आर्थिक रूढ़िवादिता को, स्टीरियोटाइप को, ये कहना गलत होगा। क्या सही है? सी नंबर एकमात्र सामाजिक स्तरीकरण। अमीरों के, अमीरवा के बच्चा है, एकदम जो है ना भीसी का बच्चा है, ये हेडमास्टरों का बच्चा, इसीलिए इसका एडमिशन हो गया, पैसा वाला लोग है। आपने बियाह शादी में भी देखा होगा, एह आजा बाजा गाजा, एह बेटा बियाह शादी वो बड़का लोगों के छियै रे नुनू, बड़का लोग का है, रईस का। तो ऐसा करते हैं तो गरीब और अमीर के बीच एक खाई खाई बनती है। तो वैसी खाई को आप कम करते हैं कि उस बड़े-बड़े स्कूल में, चाहे माउंट असेसी, माउंट लिटरा, जेई, तरह तरह की चीजें, तरह तरह के स्कूल, माउंट टेरेसा, अपने भागलपुर की मैं बात कर रहा हूँ, या बड़े-बड़े विदेशों राजस्थान का बात कर लीजिए, कोटा वगैरह या अन्य स्कूल, तो बड़े-बड़े स्कूलों में भी आरक्षण 25% दिया गया है, गरीब का बच्चा भी पढ़ सकता है। क्यों किया गया है? सामाजिक स्तरीकरण को कम कर देना, यानी सामाजिक सद्भावना को, समानता को बढ़ावा देना। थ्री नंबर समझ पा रहे हैं दोस्त? मेहनत कर रहे हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, नहीं कीजिएगा मत कीजिए, कॉन्सेप्ट सीखिए ना, छोड़िए ना, टेंशन का लेते हैं। हाँ, दूसरे का मदद जाए तेल लेने, कोई दिक्कत नहीं है, मानवता गई डैस डैस में, बुटलद्धी में। चलिए पढ़ते हैं। कहते हैं कौन सा विकल्प निर्दिष्ट विशेषताओं वाले विद्यार्थी के समावेशन हेतु यथोचित संयोजन रणनीति का सही युग्म है? बोले तो कौन सा पॉजिटिव है? प्रतिभाशाली बच्चा स्वतंत्र रूप से काम करने के लिए जगह दें। गॉड गिफ्टेड चाइल्ड जो होता है, स्वतंत्र वाला बच्चा, वो क्या स्वतंत्र तरीके से सीखेगा, अलग ही विचारधारा प्रतिभाशाली वाली, अपसारी चिंतन प्रस्तुत करेगा, किताब वाला रटा रटाया वाला नहीं। प्रतिभाशाली जो बच्चा होता है, कॉन्सेप्ट जबरदस्त। बोले तो एक शिक्षक यदि एक नजरिया प्रस्तुत करेगा किसका, क्वेश्चन के उत्तर के लिए, तो उसका अलग ही नजरिया होगा, खुरापाती टाइप का, एकदम क्रिएटिव माइंड वाला। बिल्कुल सही है, स्वतंत्र।
आत्मकेंद्रित मतलब स्वतंत्र अपसारी चिंतन वाला, खुले अंत वाला, आत्मकेंद्रित संवेदी अधिभार बढ़ाएं। अब देखिए ऑटिज्म दिया गया है, इंक्रीज सेंसरी ओवरलोड, तो बच्चे को और लोड दे दीजिए, ये भला कहाँ से सही होगा। ऑटिज्म अर्थात स्वलीनता, और यहाँ दे रहे हैं क्या, हटाइए, पठन वैफल्य डिसलेक्सिया, तो लंबे समय तक लेखन, लेखन तो डिसग्राफिया होता है, सही मैचिंग नहीं है। श्रवण बाधित, शीर्षक वाले चलचित्र दिखाएं, अरे यार श्रवण बाधित है बच्चा तो चलचित्र दिखाएं, तो दिखाना तो बच्चों को आंखों को न बढ़ावा देगा। यहाँ श्रवण बाधिता है, हियरिंग इंपेयरमेंट, उपशीर्षक के बिना, किसके बिना, चलचित्र दिखाए बिना। जब बच्चे में श्रवण बाधिता है तो बच्चे को देखने वाली वस्तु दीजिएगा ना आप, और बच्चा यदि दृष्टि बाधित होगा तो सुनने वाली वस्तु दीजिएगा ना आप। जरा सोचिए मेरी बातों को। यह कहता है के बिना, विदाउट, गलत हुआ। आइए क्या हो जाएगा, एक नंबर सही युग्म। एसर्शन दिया है अभिकथन वगैरह। एक शिक्षिका अपनी छठी कक्षा के विद्यार्थी के साथ चर्चा करने में के लिए मापदंड और नियम पर चर्चा करती है। किस पर? मापदंड पर, नियम पर चर्चा करती है। सही है, चर्चा करती है क्या नियम वगैरह पर, मानदंड पर। करना चाहिए ना, हर विषय में चर्चा करनी चाहिए। शिक्षकों को हमेशा कक्षा में अनुशासन यानी नियंत्रण बनाए रखना चाहिए। क्या कह रहा है? हमेशा। गलत हो गया ना? परामर्श के बिना, परामर्श, चर्चा करने के बिना, परामर्श के बिना कक्षा में नियम को बढ़ावा। चलिए सी नंबर उत्तर होगा। क्यों होगा? ए सही है, आर गलत है, ये रीजन ना गलत है, ये एसेसर असर्शन सही है। आइए एक सामाजिक रचनात्मक कक्षा में गैर से गैर प्रासंगिक, प्रासंगिक होना चाहिए ना, जीवन से जुड़ा हुआ। शिक्षक कक्षा विद्यार्थी सीखने पर पूर्ण नियंत्रण यानी पूरा अनुशासन, एक दूसरे और शिक्षक की बातचीत करके ज्ञान निर्माण करना चाहिए। बेहतरीन, दमदार, आकलन योगात्मक यानी नंबरों पर आधारित। चलिए सी नंबर।
राष्ट्रीय साक्षर से ये एनईपी कहता है ट्वेंटी ट्वेंटी के कस्तूरी रंगन वाला कौन सा सही है? सभी स्तर पर एक भाषावाद, यार बहुभाषिकता को बढ़ावा देना चाहिए ना, रटकर सीखना पर जोर दिया जा रहा है, गलत ना। दिव्यांग विद्यार्थी के लिए प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी वगैरह को हतोत्साहित किया जाना, गलत ना। आइए डी नंबर एकमात्र बच गया, वही उत्तर होगा। शिक्षार्थियों को उनके सीखने के पथ और कार्यक्रम को चुनने के लिए स्वतंत्र अवसर प्रदान कीजिए, लचीलापन अवसर। एसर्शन स्टेटमेंट, नया अधिगत पूर्व पूर्वतवी पूर्ववर्ती तथ्य और सूचना पर आधारित होना चाहिए। क्या बोलता है कि नया जो भी अधिगम होना चाहिए ना, पूर्ववर्ती वाला तथ्य, यानी पहले से जो बच्चा पढ़ चुका है, जानता है सूचना वगैरह, उन पर आधारित होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है ना। और जो बच्चा पहले से जानता है उनसे संबंधित होना चाहिए। ठीक, बच्चे एक रैखिक तरीके से नहीं, चक्रीय तरीके से सीखते हैं। कैसे? चक्राकार। कभी पान के दुकान पे सीख लेगा, कभी जो है ना विद्यालय में, कभी परिवार में, कभी खेल के मैदान में, माने हर जगह से सीखता है। ऐसा थोड़ा है क्या है एक रैखिक दिशा से केवल सीखता है, चक्राकार ढंग से सीखता है। तो बच्चे एक रैखिक तरीके से नहीं बल्कि चक्रीय ढंग से सीखते हैं। आप जानते हैं अर्जन क्या होता है? चक्राकार। अधिगम क्या होता है? रैखिक। दोस्त हमारा रीजन भी सही है, तो इसकी व्याख्या कर रहा है ना ये कि बच्चे पूर्व अधिगम से भी सीखते हैं, और एक नंबर सही होगा। आइए विकल्प है पच्चीस क्वेश्चन नंबर। विद्यार्थी के अधिगम को सुसाधित करने के लिए एक शिक्षिका द्वारा विद्यार्थी कक्षा चर्चा, माने चर्चा में शामिल करना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। और अन्य डैश गतिविधि में भाग लेने से डैश करना चाहिए। एक बात बताइए, चर्चा करना, विद्यार्थी को अधिगम को बढ़ावा देना, पॉजिटिव ना चुनिएगा आप, चुनिएगा कि नहीं? पॉजिटिव चुनिएगा। तो रचनात्मक गतिविधि और हतोत्साहित, निराशापूर्ण, हतोत्साहित क्या निगेटिव कर रहा है यहाँ? अर्थपूर्ण और हतोत्साहित, अर्थपूर्ण ठीक है, हतोत्साहित निगेटिव हो जाएगा। सहयोगात्मक गतिविधि, इसमें बढ़िए तो सहयोगात्मक गतिविधि, कोलेबोरेटिव लर्निंग बिल्कुल सही होगा ना। अब उसके बाद है प्रोत्साहित, एंकरेज वाला, एंकरेज प्रोत्साहित, भाग लेने से प्रोत्साहित करना चाहिए। क्या करना चाहिए? प्रोत्साहित करना चाहिए, बिल्कुल सही होगा ना। सी नंबर भर के देखिए ना फिल इन द ब्लैंक्स में। अर्थहीन, अर्थपूर्ण होना चाहिए, अर्थहीन नहीं। सी नंबर।
देखिएगा बच्चे प्रमुखतः कैसे सोचते हैं, वो कैसे सीखते हैं, बोले तो कैसे क्यों का जवाब बच्चे को खोजना चाहिए ना, तभी तो बच्चा जो है ना सक्रिय रूप से अधिगम करता वगैरह होगा। निष्क्रिय गलत, सजा का डर डर देना गलत, संसार में स्वक्रिया, सामाजिक अंतःक्रिया, देखिए ना पॉजिटिव विकल्प, उत्तेजना प्रत्याशय संघ को सी नंबर, इस पे भी बात करनी है। सत्ताईस, बच्चों में वैकल्पिक अवधारणा, कैसा अवधारणा, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग ना, के संदर्भ में कौन सा कथन कहता है सही नहीं है, क्या नहीं जो सही होगा। अवधारणाएं सामाजिक सांस्कृतिक अनुभवों पर आधारित होती हैं, ये तो सही है। बच्चों की दुनिया की समझ के बारे में जन्मजात क्षमता होती है, आसपास की घटना के कारण बनाने की कोशिश करती है, बोले तो भौतिक संसार पर क्रिया करते हैं, ऐसा कहते हैं पियाजे भी। और नॉम चॉम्स्की भी कहते हैं कि जन्मजात क्षमता यानी भाषा अर्जन जन्मजात क्षमता, जन्मजात अस्ति। बच्चे तार्किक व बुद्धिमान नहीं होते, गलत हो गया ना, और यही उत्तर हो जाएगा, क्षमता नहीं होती है। अवधारणा समझकर उन पर निर्माण करना महत्वपूर्ण है, बिल्कुल सही। क्या गलत है? सी नंबर, और यही उत्तर। वह व्यक्ति जो व्यक्ति जो अपनी सोच के विषय बारे में, अपने खुद के सीखने के बारे में होता है, खुद के सीखने के बारे में, तो खुद का से संज्ञान, संज्ञान से भी बड़ा मेटाकॉग्निशन दिया है। देखिए बी नंबर, हाँ, महासंज्ञान माने अपनी सोच, वो कहता है knowledge that individual have about their own thinking and how they themselves learn is called. माने संज्ञान को भी नियंत्रित कौन करता है? महासंज्ञान। संज्ञान को भी नियंत्रित करने का काम महासंज्ञान, अधिसंज्ञान, उच्च संज्ञान करता है, जिसके अंतर्गत सोचने का पैटर्न, समस्या समाधान की विशेष रणनीति, कब किस काम को करें, कैसे करें, सोचने की योग्यता, अभिवृत्ति, योजना, सारी चीजें आती हैं अधिसंज्ञान के अंतर्गत, न्यूमोनिक्स। चलिए आगे बढ़ें। उनतीस नंबर, विद्यार्थी को डैश लक्ष्य तय करने के लिए क्षमता को डैश रूप से देखने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। तो किसके लिए? महारत उन्मुखी, सही बात है मास्टर, लेकिन अस्थाई, यार अस्थाई रूप से बच्चा जो है ना हमेशा बढ़ता ना रहेगा, ज्यों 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 चीजों को सीखता जाएगा तो वृद्धि होनी चाहिए, वार्धिक। और महारत उन्मुखी तो ठीक है, मास्टरी ओरिएंटेड, किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए उस पर दक्षता प्राप्त करना, मास्टरी ओरिएंटेड यही हो जाएगा। अहम संबंधी और अस्थाई, अस्थाई के कारण ये गलत हो गया ना, ये भी गलत। कहता है अहम संबंधी यानी अहम केंद्रित लक्ष्य, किसको कहते हैं अहम केंद्रित, ईगोसेंट्रिक, जो खुद के विचारधारा पर सही माना जाए, जबकि समाज ने जो नियम कायदे कानून बनाए उसे पर रहना, हमें चलना होता है कि अहम पर आधारित। क्या होता है अहम केंद्रितता? खुद के विचारों को सही मानना।
चलिए बी नंबर, स्कूलों में बच्चों की असफलता निम्न में क्या कारक जिम्मेदार होगा? भय और उत्कंठा, यानी कि बच्चे में जो है ना ज्ञान के प्रति, नॉलेज के प्रति बच्चा जो है ना एनग्जाइटी, चिंता में है, बिल्कुल सही बात होगी। जिम्मेदार कौन कौन होगा, यह भी हो सकता है। ऊब, यानी बच्चे में निराशा है, बोर्डम है, बच्चा उलझन यानी कॉन्सेप्ट को नहीं सीख पा रहा, यह भी होगा। और प्रासंगिक पाठ्यचर्या, पाठ्यचर्या कैसी है, प्रसंग से नहीं जोड़ा जा रहा है, किताबी ज्ञान से केवल पढ़ाया जा रहा है, यह भी ठीक है। कहता है असंदर्भित शिक्षा शास्त्र, पेडागोजी जो है ना वो संदर्भ से नहीं जोड़ा जा रहा है, बाहरी दुनिया से नहीं, केवल किताबी दुनिया से। इस कारण भी बच्चों में असफलता, भ्रांति, संभ्रांति, मिसकॉन्सेप्शन, मिसकॉन्सेप्शन, त्रुटियां, मिस्टेक्स हो जाएंगी। और यह हमारा डी नंबर बेस्ट उत्तर। दोस्तों कृपया लाइक शेयर, कम से कम शेयर कर दीजिए ना, हाँ नहीं कीजिएगा, है कर दीजिए दोस्त, है हमर रसगुल्ला प्यारे प्यारे। चलिए सफलतम भव, मिलते हैं अगली दमदार कक्षा में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम। और जानते हैं दोस्त, कुछ लोगों को लगता है ना बैलवा हम छोड़ दिए हैं, और दो चार कट्ठा जोत दिए हैं, मैसेज लिखेगा सर जी एकदम बकवास क्लास। हम कहे अरे बाबा इतना पोस्टमार्टम करके सिखाए और बकवास, जरूर तोर जो है ना हम दो कट्ठा जोतले होंगे और पिछलका जन्म में, और तोरा याद रह गया हम भूल गया मेरी महुआ, तुझे याद रहा मैं भूल गया, मेरे प्यारे दुश्मन मेरे प्रेमी। खुश रहिए, आबाद रहिए, दुश्मनों का घर भी बसते रहे और दोस्तों का भी घर <laughs> कभी नहीं सुनसान रहे, चिरागे गुलशन से रोशने गुलिस्तान रहे। लव you all. जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम।